दस साल के इस पच्चे की दोनों किड़नी खराब है शरीर का विकास पूरी तरह रुख चुका है पिता हीसी में कॉंट्रेक्ट मजदूर है घर वालों ने स्कूल से नाम कटवा दिया है परिवार के पास इलाज के लिए पैसे नहीं है घर में रखे गहने और जेवरात बेचकर जो पैसा जमा हुआ था अब तक उसी से इलाज हुआ क्योंकि एचिसी में पिता को भी पिछले छे महीने से मजदूरी नहीं मिली अब परिवार को सरकार से उम्मीद है राचि के एचिसी में कॉंट्रेक्ट मजदूर के रूप में काम करने वाले लालकेस्वर चोधरी को तीन लड़की और एक लड़का है एक लौता बेटा रूपेस्वर चोधरी सालों से बिमार है रूपेस्वर का दोनों कीडनी खराब हो चुका है फिलाल उसका इलाज CMC वैलोर से चल रहा है डॉक्टर ने कीडनी ट्रांस्प्लेंट की सला दी है लेकिन परिवार के पास रूपेस्वर के लिए दवा खरिदने के भी पैसे नहीं है वे सरकार की तरफ आस भरी निकाह से देख रहे हैं इसके लिए DC से लेकर मंत्री और मुख्यमंत्री तक को भी पत्तर लिखा गया लेकिन अब तक कहीं से कोई मदद नहीं मिल पाया इस बच्चे को आपकी मदद की जरूरत है आपकी छोटी सी मदद इस बच्चे को नई जिंदगी और इस परिवार के चेहरे पर रोनक ला सकती है आप चाहें तो इस स्क्रीन पर आ रहे इस नम्मर पर कुछ डोनेट कर इस परिवार को मदद कर सकते हैं बीमारी के चलते किन्नी किन्नी खराब है कौन बला डाक्टर किन्नी तेदा खराब है इही मने हुआ है किन्नी के इथी है आव सारी जग मने देखाए तो नहीं ठीक है तो भीलोर से दवा चल रहा है तीन-चार बार गाए इस्तीती खराब हो गिया एह सब भाय आउखा है अब नहीं हमको हीमत कर रहे है कि हम जाए तो हम सरकार समने पैसा मांग रहे है मदद जो है कमाया है सरू उसी का मतलब है कि हमारे सीप्यक में जामा होता है उसी से लॉन लिकाल लिकाल के इसको दिखा रहे हैं और कभी परिवार में कहीं कहीं से भायू थोड़ा बहुत मदद किया है अब ही तक वह यह नहीं किये थे कभी लेकिन अभी अब पुन रूप से आर्थिक माने इस्तितिक खराब होने के वज़े से हम अब गुहार करना पड़ गया हम अपील यही किये हैं कि सर आर्थिक मदद की की जाए हम एक गरीब परिवार से आता हूँ अब बहुत मने गंभीर बीमारी है मदद मांगना चाहता हूँ